Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आपके लिए ठंड की बहुत ही हेल्दी रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही फास्ट बनकर रेडी हो जाती है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो please subscribe my channel and press the bell icon. आइए चलते हैं रेसिपी बनाने की तरफ।
Bread omelette बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है चार मीडियम साइज़ की Bread. सबसे पहले हमें एक Bread लेना है और उसे इस तरह से नाइफ़ की हेल्प से चारों एजेस को अलग कर लेना है। हमें चारों एजेस को अलग-अलग टुकड़ों में नहीं काटना है, उन्हें जॉइंट ही रखना है। सिर्फ बीच वाले पोर्शन को उससे अलग करना है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से। ये देखिए, मैंने एजेस को Bread से अलग कर लिया है। अब हम सारी Bread को इसी तरह से किनारों से अलग कर लेंगे। ये देखिए, मैंने सारी Bread को किनारों से अलग कर लिया है। अब हम इसे साइड में रख देंगे। यहाँ पर मैंने लिए हैं तीन पोल्ट्री फॉर्म के अंडे, जिसे हम फार्मी अंडे भी बोलते हैं। आप चाहे तो देसी अंडे भी ले सकते हैं। मैंने इन अंडों को एक बोल में निकाल लिया है। और यहाँ पर मैंने ली है एक बड़ी साइज़ की प्याज। अगर आप प्याज छोटी लेते हैं तो दो ले सकते हैं। उसके अलावा मैंने यहाँ पर लिया है थोड़ा सा बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया, इसे भी मैंने बारीक कट कर लिया है। अब सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे ये एक टेबलस्पून नमक। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ये एक टेबलस्पून से थोड़ा कम लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर कम या ज़्यादा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच सूखा धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर। अब हम इन सबको एक बड़े से बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। हम इन सारी चीज़ों को एक इसी बाउल के अंदर डाल देंगे। अब हम इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे। बहुत अच्छे से हमें इसे फेंटना है। इसे अच्छे से फेंटने में चार पाँच मिनट का टाइम लग जाता है। हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है इस तरह से घुमाते हुए। मैंने यहाँ पर एक ली है Capsicum, मीडियम साइज़ की Capsicum ली है, ये जो कि हाफ रेड और हाफ ग्रीन हो गई है। अगर आप चाहें तो एक रेड कलर की Capsicum और एक ग्रीन कलर की Capsicum दोनों अलग-अलग ले सकते हैं और दोनों को मिक्स करके इस तरह से बारीक कटिंग कर सकते हैं। पर मेरे पास ऑलरेडी दोनों कलर की मिक्स Capsicum थी। यहाँ पर मैंने एक पैन गर्म होने के लिए रख दिया है। पैन गर्म होते से ही हमें इसके ऊपर बटर या ऑयल अप्लाई करना है, जो भी आपकी चॉइस है। मैं यहाँ पर ऑयल लगा रही हूँ।
देखिए हमारा पैन अच्छे से गर्म हो गया है, मैंने इसके ऊपर ऑयल भी लगा दिया है। अब इसके ऊपर हम रखेंगे ये Bread की एजेस। ये देखिए मैंने सारी एजेस को पैन के ऊपर इस तरह से सेट कर दिया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे ये घोल या अंडे वाला ये पेस्ट। हम इन तीनों अंडों को पेस्ट को इस चारों Bread की एजेस के अंदर डालना है। ये देखिए हमें थोड़ा थोड़ा करके इसके अंदर डालना है, वरना ये बाहर ना निकल जाए। और हमें गैस का फ्लेम जो है मीडियम रखना है। ये देखिए हमारे तीनों अंडों का पेस्ट इन चार Bread के लिए इनफ है, बिल्कुल परफेक्ट है। ये देखिए मैंने सारे पेस्ट को इन एजेस के अंदर डाल दिया है। आप इसे चम्मच या चाकू की हेल्प से थोड़ा सा सेट कर सकते हैं, अगर थोड़ा सा बाहर निकल जाता है तो, जैसे मैं कर रही हूँ। अब हम गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे और इसे अच्छे से सीखने देंगे एक तरफ से। इसी स्टेज पर अब हम इसके अंदर डाल देंगे वो बारीक कटी हुई शिमला मिर्च या Capsicum. मैंने यहाँ पर एक ही तरह की Capsicum ली है, आप चाहें तो दो तरह की Capsicum ले सकते हैं, रेड और ग्रीन। उसके उससे बारीक कट करके इसी तरह से इसके ऊपर डाल सकते हैं। हमें थोड़ा थोड़ा करके चारों Bread के ऊपर डालना है। ये देखिए चारों तरफ फैलाते हुए चारों कॉर्नर पे। इसी स्टेज पर आप इसके ऊपर Cheez slice रख सकते हैं। Cheez slice रखने के बाद आप इसके ऊपर Bread की कटिंग रखें, जो हमने अंदर वाला पोर्शन अलग से निकाला था वो। पहले हमें Cheez slice रखनी है जो मार्केट में रेडीमेड मिलती है, अगर आप खाना चाहते हैं तो। उसके बाद आप इस Bread को रखें, अदरवाइज़ कोई बात नहीं। मैंने यहाँ, मैंने भी यहाँ पर Cheez slice का यूज़ नहीं किया है। अब हम इस तरह से इसको हल्के हाथ से प्रेस कर देंगे, हल्के हाथ से या फिर आपके पास जो भी स्पेचुला हो उससे, ताकि हमारी Bread जो है अच्छे से सेट हो जाए हमारे omelette के ऊपर। हमें मीडियम फ्लेम पर इसे लगभग पाँच से सात मिनट तक पकाना है। ये देखिए हमारी Bread जो है एक साइड से सिक चुकी है, मैंने इसे पलट कर चेक किया है। अब हम इसे थोड़ा सा ऊपर उठाएँगे और इसके ऊपर दोबारा से थोड़ा सा ऑयल या बटर अप्लाई करेंगे।
आप इसे डायरेक्ट नहीं पलटें। अगर आप इसे डायरेक्ट पलटेंगे तो दूसरी साइड से ये अच्छे से सीख नहीं पाएगी, क्योंकि बटर या ऑयल अप्लाई करना बहुत ज़रूरी होता है दोनों साइड। आप इसे थोड़ा सा इस तरह से उठाते जाएं और उसके ऊपर बटर या ऑयल अप्लाई करते जाएं। ये देखिए, मैंने चार ही Bread को पलट पलट कर दिया है। अब दूसरी साइड से भी हम इसे थोड़ा सा इस तरह से प्रेस कर देंगे। आप देख सकते हैं हमारा bread omelette जो है कितना सुंदर लग रहा है, कितना यमी है ये। मैंने इसके अंदर Cheez slice का यूज़ नहीं किया है, आप चाहें तो कर सकते हैं, आपकी चॉइस है। हमें इसे दोनों साइड से थोड़ा क्रिस्पी करना है
ताकि ये खाने में और भी अच्छे लगे। आप देख सकते हैं मैंने इन सबको एक प्लेट में निकाल लिया है। आप इन गर्मा गर्म कुरकुरे bread omelette को टोमेटो सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। आपको मेरी ये छोटी सी bread omelette की रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और आप मेरे इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आप देख सकते हैं हमारा bread omelette कितना यमी लग रहा है, ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है।
अगर आपको मेरी ये छोटी सी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ आप मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.